नमस्कार, और आप देख रहे हैं Pal Pal. नाथूसरी चौपटा क्षेत्र के लगभग दर्जन भर गांवों के लोग पिछले 2 दशक से सेम की समस्या का दंश झेल रहे हैं, लेकिन अब किसानों में खुशी की लहर है क्योंकि जल्द ही सेम की समस्या से निजात मिलेगी। सेम की समस्या से निजात दिलवाने के लिए अब एक पायलट प्रोजेक्ट को तैयार किया गया है। इसको लेकर के अलग अलग चरणों में काम शुरू किया जाएगा। पायलट प्रोजेक्ट के लिए प्रथम चरण में 3 गांव का चयन किया गया है। इस पर कृषि अधिकारी ने बताया कि अत्यधिक सेमग्रस्त 17 गांवों में से 3 गांव का ट्रायल के तौर पर चयन किया गया है और सौर ऊर्जा द्वारा संचालित ट्यूबवेल जहां पर लगाए जाएंगे, पाइपलाइन बिछा करके पानी न्यू मंगाला लिंक चैनल में डाला जाएगा, जो कि इसे घग्गर नदी तक पहुंचाएगा। इसी को लेकर के आज टीमों ने गांव नाथूसरी चौपटा का दौरा किया और इस प्रोजेक्ट का एस्टीमेट खर्च लगभग 97 करोड़ रुपए है। लेकिन फिलहाल ट्रायल के तौर पर 3 गांवों में 50 ट्यूबवेल एवं पाइपलाइन के लिए 17 करोड़ रुपए मंजूर किए गए हैं। ट्रायल वर्जन के तौर पर ट्यूबवेल कनेक्शन का काम शुरू हो जाएगा। इस प्रोजेक्ट में कृषि एवं सिंचाई विभाग को भी शामिल किया गया है। कृषि विभाग के अधिकारी ने बताया कि जल्द ही इस प्रोजेक्ट पर कार्य शुरू कर दिया जाएगा, इसे किसानों को लाभ मिलेगा। वहीं चौपटा क्षेत्र के किसानों में खुशी है। उन्होंने खुशी जताते हुए सरकार का धन्यवाद किया और बताया कि जो जमीन उनकी कई वर्षों से बंजर पड़ी थी, उनमें अब एक बार फिर से फसल लहराएगी। उन्होंने बताया कि पिछले 20 सालों से ये जमीन सेमग्रस्त है, जहां पर कभी भी बिजाई नहीं हो पाई, जिसकी वजह से वे आज तक आर्थिक तंगी से जूझ रहे हैं। वहीं haryana बीज विकास निगम के चेयरमैन पवन बेनीवाल ने कहा कि पूरा प्रोजेक्ट 97 करोड़ रुपए का है, लेकिन इससे पहले ट्रायल के तौर पर शुरू किया जाएगा और इसमें किसानों को लाभ मिलेगा। इससे किसानों में जगी है एक प्रकार से आश और किसानों में इस समय खुशी की लहर है। जिस प्रकार प्रधानमंत्री मोदी का सपना है कि वर्ष 2022 तक किसानों की आय दुगनी की जाए, और इसी कड़ी में ये एक पहला और बड़ा कदम है। Pal Pal सिरसा से अमर सिंह जानी की विशेष रिपोर्ट।
सर ये बहुत ही बढ़िया प्रोजेक्ट है। ये सेम पिछले 20, 25, 27 सालों से है। अभी किसी सरकार ने इसकी तरफ कोई भी ज़्यादा ध्यान नहीं दिया, लेकिन अभी अभी जो इस सरकार ने ध्यान दिया है, ये पिछले 1-1.5 साल से इसमें पायलट प्रोजेक्ट के तहत काम हो रहा है और ये 2-3 बार सर्वे हो गया। अभी ये प्रोजेक्ट शायद 1 या 2 महीने में शुरू हो जाएगा। जैसे कि इसे सोलर पंप लगने हैं और इसका पानी उठाकर ड्रेन में डाला जाएगा, जिससे शायद क्या हो भी सकता है पूरा कंप्लीट 6 महीने या 1 साल के अंदर इसके पानी का स्तर कम से कम 7-8 फुट तक जाने की संभावना है। तो इससे हमारे को कम से कम ये 1000-1200 एकड़ में तो ज़मीन जिसमें 20-25 सालों से कोई भी फसल नहीं हुई है, तो उसमें संभावना है बहुत ज़्यादा फसल हो जाएगी अच्छी, तो आगे से किसानों को फायदा होगा। जो पीछे से अभी इस सेम की वजह से हम बहुत ज़्यादा बैकवर्ड हो रहे हैं पिछले 25 सालों से।
इसलिए इसमें सबसे ज़्यादा योगदान हमारे पवन जी बेनीवाल HSD chairman साहब का है, जिन्होंने 3-4 बार वहाँ पर मुख्यमंत्री साहब से भी मिले और जो कृषि मंत्री साहब से भी मिले और यहाँ पर बार बार उन टीम को बुलाकर उनका सर्वे करवाया और खुद जाकर उनके साथ मौके पर देखा और उनको बताया भी इसका समाधान करने की पूरी टीम गठित की गई। इसलिए सबसे ज़्यादा सहयोग पवन बेनीवाल जी का ही।
इस सेम से ही बहुत ज़्यादा परेशानी थी। हमारी जो ज़मीनें थी वो बेकार हो गई और हमें उसमें कुछ होता था नहीं और हम मजदूरी करो दिहाड़ी करो ये काम कर सकते थे, वो जमींदार आदमी कर नहीं सकता, तो बड़ी बहुत भारी परेशानी थी। हाँ जी, अब हमें उम्मीद बंधी है जी, पवन भाई साहब ने जो करी है इसमें हमारी सहायता, उसमें हमें संभावना है कि हम 12 महीने में या 6 महीने में कामयाब हो जाएं।
बहुत बढ़िया है, मैं तो कहता हूँ ये बहुत ही बढ़िया कदम उठाया जी इन्होंने, तो ताकि हमारी जो किसानों की है वो आमदनी दूनी हो, बढ़िया फसल जो बंजर पड़ी थी उनको कुछ निजात मिली है जी। और मैं तो धन्यवाद देना चाहता हूँ जी भाई पवन सिंह बेनीवाल जी का, जिन्होंने सरकार का, बीजेपी सरकार का, जिन्होंने बहुत ही बढ़िया मुद्दा उठाया है जिससे किसानों को बहुत फायदा मिलेगा जी। आने वाले समय में बहुत बढ़िया लाभ मिलेगा क्योंकि फसलें अच्छी होंगी जी, किसानों की जो आमदनी है वो दूनी बड़ी बढ़िया होगा जी, जो बंजर पड़ी थी वो खाली। हाँ जी बिल्कुल जी, हमें बहुत नुकसान उठाना पड़ा है और आने वाले समय में हमारी जो है वो कमी है वो पूरी हो जाएगी जी।
ये जी जो चौधरी श्री नरेंद्र जी मोदी है, उनका जो सपना 2022 तक तो इस सेम से हमारे को निजात मिलेगी, उससे फसल जो दुगनी होगी, उससे हमारे को किसानों को बहुत ही फायदा होगा जी। इससे हमारी जो भी पीछे आने वाली पीढ़ी है उनको भी बहुत अच्छा लाभ मिलेगा जी।
ये चौपटा क्षेत्र के गांव में जो सेम की समस्या है, इसके लिए सेंटर जो टीम है CSSRI के और हमारे HO Haryana operational pilot project के in charge Shri Om Prakash Godara ji, deputy project director और असिस्टेंट इंजीनियर मनमोहन लाल गुप्ता जी ने इसका सर्वे किया है और टेक्निकली जो भी होगा वो जल्दी फाइनल करके और इस सेम की समस्या से पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर टेक्निकली रूप से सर्वे हो चुका है और जल्दी ही इसका समाधान किया जाएगा, जो कि किसानों के लिए बहुत बड़ी समस्या बनी हुई है। और जो पायलट प्रोजेक्ट चलेगा उसमें सभी स्थितियों को ध्यान में रखते हुए सर्वे हुआ है। उसमें अपने पवन बेनीवाल जी haryana बीज विकास निगम के जो चेयरमैन हैं वो थे और पूरी हमारी टीम वहाँ कल गांव-गांव में सर्वे किया है और इससे किसानों को जल्दी ही इससे छुटकारा दिलाया जाएगा। इसमें ये वर्टिकल ड्रेन का सिस्टम है और उस वर्टिकल ड्रेन के अकॉर्डिंगली जो भी फिजिबल होगा वो किया जाएगा।
तो ये 17 करोड़ रुपए पहले, ये 97 करोड़ रुपए का प्रोजेक्ट है, जिसके लिए पहले किस्त 17 रुपए करोड़ जो ये 3-4 गांव में शुरू होगी और उसके बाद फर्दर फेजेस में आहिस्ता आहिस्ता ही बढ़ती जाएगी, क्योंकि 18-20 गाँव की समस्या है, ये सब की सब एक जगह तो इकट्ठी शुरू हो नहीं सकती। तो इसके लिए कल भी परसों फाइनल टीम आई थी, डॉक्टर गोदारा HOPP से, CSR से भी आए थे साइंटिस्ट कई, क्योंकि ये इंटरकनेक्टेड है, 2-3 डिपार्टमेंट्स की स्कीम है इकट्ठी, तो आए थे फाइनल स्टेज पे, फाइनल नक्शा बना के ले गए और मेरे ख्याल में 2-4-10 दिन में टेंडर हो जाएंगे और ये काम शुरू हो जाएगा।
तो सर कितना लाभ मिलेगा?
सारा ही सारा लाभ मिलेगा जी। 25-30 हजार एकड़ जमीन किसानों की पिछले 20-30 सालों से जिसमें फसल नहीं है, अब अंदाजा लगा लो, ये तो एक दूसरा जीवन होगा उन किसानों के लिए जिनके 30-30 सालों से बिल्कुल दाना भी नहीं हुआ खेत में, और दोबारा फसलें दोबारा लहलाएंगे खेत, तो सारा फायदा ही फायदा है। तो एक दूसरा जीवन होगा उन किसानों के लिए। ये कदम उसी की और एक बढ़ता हुआ कदम है। नेचुरली जिन किसानों की आय बिल्कुल ही कुछ भी नहीं थी और वो आय एकदम से शुरू हो जाएगी, तो ये तो आय दुगना क्या, ये तो कई गुना वाली बात हो गई। और प्रधानमंत्री जी और हमारे मुख्यमंत्री जी हमारा बिल्कुल साथ दे रहे हैं और उन्होंने कहा इस प्रोजेक्ट के लिए कोई पैसे की या किसी चीज़ की कमी नहीं छोड़ेंगे, चाहे वो देसी तकनीक से हो चाहे विदेशी तकनीक से हो, जो संभव हो पाएगा वो हम किसानों के लिए करेंगे। अभी अच्छा माहौल है जी, सारे एरिया में सब किसान वहाँ पे आए भी थे और बड़े खुश है कि अब हमारा उनको अब लगने लगा है भी हमारा ये प्रोजेक्ट सिरे चढ़ जाएगा।
तो आपको
एक आस जागी है उनमें, आस क्या विश्वास जागा है, अब उनको विश्वास हो गया भी हाँ अब हमारा काम होगा।